हेलो डियर स्टूडेंट, बहुत बहुत स्वागत अपने YouTube channel commerce with Sanjeev sir में। और आज हम लोग डिस्कस करेंगे all subjects of BCom second year and third semester, यानी Bcom 2nd year के जो 3rd semester के जितने भी सब्जेक्ट्स हैं उनके बारे में हम थोड़ा सा आज डिस्कस करेंगे कि कौन-कौन से सब्जेक्ट्स के लिए हमें अच्छे से तैयार करना है। देखो, न्यूमेरिकल का जो सेकंड नंबर पर लिखा है cost accounting, बस एक ही सब्जेक्ट आपके लिए है यहाँ पर। और अगर सेमेस्टर वाइज आप पढ़ते हो तो ये केवल एक मिलेगा आपके लिए cost accounting न्यूमेरिकल में। अगर आपका ईयर वाइज है तो इसके साथ में कॉस्ट के साथ में इनकम टैक्स भी आपके लिए पढ़ना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैं बता दूं कि जो सेकंड सेमेस्टर है उसमें पहला जो चैप्टर है कंपनी लॉ है, जिसको हम कंपनी अधिनियम कहते हैं। इसमें टोटल थ्योरी है, इसमें कंपनियों के बारे में है, यानी कंपनी का कैसे निर्माण होता है, क्या उनकी अंश पूंजी होती है, शेयर होल्डर्स किसे कहते हैं और कंपनी का समापन कैसे होता है, कंपनी को जब चलाते हैं तो संचालक मंडल क्या उनकी योग्यताएं होती हैं, क्या दायित्व होते हैं, कौन-कौन से उनके कार्य होते हैं, इन सब चीज़ों को हमें कंपनी लॉ में ही पढ़ना है। यानी कंपनी का निर्माण से लेकर के समापन तक सब कुछ पढ़ना होगा। किसमें पढ़ना होगा? कंपनी लॉ में पढ़ना होगा हमारे लिए। ओके, दूसरा जो सब्जेक्ट है cost accounting का, cost accounting के बारे में बताएं, इसको हिंदी में हम लागत लेखांकन कहते हैं, अंग्रेजी में cost accounting कहते हैं। कॉस्ट में लगभग में 10 चैप्टर हैं, जिनमें से आपके लिए अगर 7 चैप्टर या 6 चैप्टर तैयार कर लोगे तो 100% सभी न्यूमेरिकल आपके लिए मिल जाएंगे एग्जाम में। कोई भी ऐसा न्यूमेरिकल नहीं होगा जो आपको नहीं आ रहा होगा। बस ज़रूरत इसकी है कि cost accounting को इस तरह से आप पढ़िएगा कि उसमें जो शुरू के थ्योरी के चैप्टर्स हैं उनको बहुत अच्छे से तैयार कर लें और बाद में जो प्रोसेसिंग अकाउंट है, प्रोसेस अकाउंट कहते हैं, कॉन्ट्रैक्ट अकाउंट कहते हैं, यूनिट और आउटपुट कॉस्टिंग कहते हैं, ऑपरेटिंग कॉस्टिंग कहते हैं, ये जो चैप्टर्स हैं मेन मेन हैं, इन चैप्टर्स को अगर आपने तैयार कर लिया तो एग्जाम में कुछ नहीं बचेगा। और ये सारे चैप्टर हमारे चैनल पे आपके लिए कराए जाते हैं और इनकी बहुत अच्छी पीडीएफ भी हमारे यहाँ, अ, जो लोग ज्वाइन किए हुए हैं उनको मिल चुकी हैं, कुछ मिल चुकी हैं कुछ मिल रही हैं धीरे धीरे। और अगला जो हमारा तीसरा सब्जेक्ट होगा, जो तीसरा सब्जेक्ट है उस तीसरे सब्जेक्ट में बिजनेस रेगुलेटरी एंड फ्रेमवर्क होता है। इसको हिंदी में कहते हैं व्यावसायिक नियमन एवं ढांचा। यानी इसको हम, अ, बिजनेस चलाने के लिए कौन-कौन से नियम हैं, कौन-कौन से रूल्स हैं जिनको फॉलो करना ज़रूरी होता है, तो बिजनेस लॉ के नाम से भी इनके लिए जानते हैं। यानी भाई बिजनेस लॉ क्या है, यानी बिजनेस का करने का कानून क्या है, ये, अ, बिजनेस रेगुलेटरी एंड फ्रेमवर्क में हमारे लिए पढ़ना होता है और बहुत अच्छा सब्जेक्ट है। और bcom 2nd year में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें जो सब्जेक्ट हैं वो, चार सब्जेक्ट आपको थर्ड सेमेस्टर में मुख्य रूप से तैयार करने हैं और इन चारों सब्जेक्ट्स में से जिसमें तीन तो थ्योरी है, एक, दो और तीन और चौथा है न्यूमेरिकल। तो यहाँ पर मैं बताऊँ जो चौथी थ्योरी है वो है इन्वेंट्री मैनेजमेंट। क्या होता है इन्वेंट्री मैनेजमेंट? इसको कहते हैं स्टॉक मैनेजमेंट। स्टॉक मैनेजमेंट हमारा वो होता है जो बिना बिका हुआ माल गोडाउन में तैयार है उसको कैसे मैनेज करें। एक और तो ये देखा जाता है कि कहीं हमारे यहाँ पर पूरा का पूरा वर्ष भर स्टॉक बेकार ना हो जाए, यानी रखा रखा ख़राब ना हो जाए। और स्टॉक अगर रखा हुआ है तो जाहिर सी बात है कि उसकी कुछ खर्च आ रहा होगा, और खर्च नहीं भी आ रहा है, अगर तैयार माल अगर हमारे गोडाउन में रखा हुआ है तो उसमें कुछ ना कुछ लागत आई होगी। अगर उस लागत को किसी और जगह हम इन्वेस्ट कर देते तो वहाँ से हंड्रेड परसेंट हमें कुछ ना कुछ ज़रूर मिलता। कुछ ना कुछ ज़रूर मिलने का मतलब है कुछ ना कुछ अर्निंग हमारी होती, तो जो अर्निंग होती तो वो स्टॉक से भी हो। तो इस तरह से एक प्लानिंग की जाती है, मैनेजमेंट किया जाता है, जिसको हम इन्वेंट्री मैनेजमेंट कहते हैं। अगर bcom सेकेंड ईयर के आप लोग क्लासेस लेना चाहते हो तो bcom 2nd year का भी और थर्ड सेमेस्टर का भी, दोनों के क्लासेस हमारे यहाँ पर रन हो रहे हैं और इन क्लासेस को बहुत अच्छे से हम ऑनलाइन के रूप में तैयार करा रहे हैं। अगर आपके लिए कोई और इसके संबंध में जानकारी लेनी हो तो हमारा ऑफिस व्हाट्सअप नंबर है nine seven one nine eight triple one zero one. इस पर आप व्हाट्सअप के थ्रू अपना नाम, क्लास और एड्रेस भेज करके जानकारी ले सकते हो। कॉल करने की कोशिश बिल्कुल मत कीजिएगा। अगर आप कॉल करेंगे तो हमारे ऑफिस का कोई ना कोई जो भी कर्मचारी है वो उठाएगा फ़ोन और आपको हो सकता है कि पूरी जानकारी जल्दबाजी में ना देने पाए। तो अगर जैसे ही उनके पास टाइम होगा वो आपसे खुद संपर्क कर लेंगे। तो आप इस व्हाट्सअप नंबर के थ्रू कोई भी जानकारी लेना चाहो तो आप ले सकते हो। ओके, और अपना यूट्यूब चैनल आज ही सर्च करें commerce with Sanjeev sir. YouTube के सर्च बॉक्स में जाएं और वहां पर टाइप करें commerce with Sanjeev sir, तुरंत हमारा चैनल आपके लिए मिल जाएगा और वहां से आप कोई भी कोर्स को परचेज कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।